नमस्कार साथियों, आज मैं जेपीएससी ग्यारहवीं से तेरहवीं के संदर्भ में मैं कुछ एक विशेष बिंदु आपके सामने रखना चाहूँगा, खास करके एज कट ऑफ के संदर्भ में। आप इस वीडियो में बने रहें, मैं सारी जानकारी एज कट ऑफ के संदर्भ में मैं आपके सामने रखूँगा। इससे पहले मैं कुछ एक विशेष आपको जानकारी दूं। जेपीएससी की जो वैकेंसी आ रही है, इसमें सबसे पहला आप यह जान लें कि जो तीन सौ उनचास यानी 349 जो पोस्ट दिख रहे हैं, इसमें कुछ एक पद और बढ़ सकता है या फिर अन्यथा इतना ही रह सकता है, लेकिन बढ़ने की चांसेस ज़्यादा है। इसका वजह है कुछ विभागों ने पाँच छः विभाग अभी तक जो रिक्तियां हैं उन्होंने नहीं भेजी है, इस कारण से 349 ही पोस्ट आपको बैकलॉग 7 ऐड करके दिखाया गया है। इसमें कुल पोस्ट 349 के अलावे कुछ पद और जुड़ सकते हैं। अगर नोटिफिकेशन आने से पहले अगर विभागों को जानकारी मिलती है तो कुछ एक पोस्ट इसमें और ऐड होंगे। और दूसरी बात, एज का जो एक मुद्दा है, आज मैं एज के मुद्दे में बहुत ईमानदारी पूर्वक मैं आपके सामने बात रखूंगा, और वह है एज में रिलैक्सेशन मिलने की संभावना अब बढ़ गई है। अगर इसकी बात की जाए एज कट ऑफ का, तो एज कट ऑफ मेरे ओपिनियन के मुताबिक 2017 से लेकर के 19 के इन बिटवीन एज का कट ऑफ हो सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि आज मुझे जो जानकारी मिली है उस जानकारी के मुताबिक मुझे, मुझे यह लग रहा है कि एज का कट ऑफ 2017 से 19 के बीच में इन बिटवीन हो सकता है। लेकिन अब इसमें अगर एज कट ऑफ 2017 या 18 या 19 अगर रखा जाता है तो क्या अपर जो एज का जो एक क्राइटेरिया है वो कितना रखा जाएगा, 40 होगा या 35 होगा, ये भी एक बहुत बड़ा इम्पॉर्टेंट एक सवाल भी है। तो इसमें मुझे जो जानकारी मिली है उसमें यह बताया गया कि 2000 अगर 17 होता है तो 40 भी हो सकता है, अगर 2019 भी होता है तो 40 भी हो सकता है। इसमें दोनों बातें हैं, 35 भी रह सकता है, लेकिन ये अभी स्पष्ट नहीं है। सरकार का अभी कोई ऑफिशियल इस पर कोई पुष्टि नहीं की गई है, लेकिन मुझे लगता है कि एज की रिलैक्सेशन मिलने की संभावना और आसार बढ़ गई है। तो फ्रेंड, जो भी लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे कि एज में क्या एज में छूट मिलेगी या नहीं मिलेगी, आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बता देता हूं कि एज में कुछ एक ना कुछ एक रिलैक्सेशन आपको मिलेगी।
आप घबराए नहीं, अगर वैकेंसी आ भी जाती है तो आप मान के चलें जिस प्रकार से सिक्स जेपीएससी में हुई थी वैसा ही आपको सीन देखने को मिल सकता है। एज में कुछ एक छूटें आपको दिखाई देगा। इसलिए फ्रेंड, आप अपनी तैयारी को प्रखरता से करें, आप इधर उधर की बातें कम सुनें और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने स्टडी पे फोकस करें। और एक और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जेपीएससी अगर वैकेंसी इस जनवरी के सेकेंड या थर्ड वीक में इसकी अगर नोटिफिकेशन आती है तो इसकी जो एग्ज़ामिनेशन की जो संभावना अन्य सोर्सों के मुताबिक जो पता चल रहा है वह है मार्च। लेकिन मैं आपको स्पष्ट बताना चाहूँगा कि मार्च नहीं होगा। बहुत से ऐसे मेरे फ्रेंड और बहुत से ऐसे अभ्यर्थियों ने संपर्क करने का प्रयास किया और मेरी बात हुई उनसे, तो उन लोगों ने कहा कि मार्च में जेपीएससी प्रारंभिक परीक्षा होने की संभावना बताई जा रही है। मैंने साफ शब्दों में कहा कि जेपीएससी मार्च में प्रारंभिक परीक्षा होने की पॉसिबिलिटी न के बराबर है, 90% न के बराबर है कि एग्ज़ाम हो। 10% जिस प्रकार से मैच में अनिश्चितताओं का गेम है उसी प्रकार से जेपीएससी में भी आप कह सकते हैं अनिश्चितताओं का परीक्षा है। तो फ्रेंड, आप अपनी तैयारी को प्रखरता से करें, बाकी आप इधर की उधर की बातें पे कम फोकस करें, ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने स्टडी मोड पे ध्यान दें। फिर अन्य किसी वीडियो में जैसे कुछ हमें जानकारी प्राप्त होगी मैं आपको ब्रीफ करूंगा, तो आप मान के चलें आपको एज में कुछ एक ना कुछ एक रिलैक्सेशन मिलेगी, चाहे 2017 हो, 18 हो, 19 हो, इन बिटवीन इसके बीच में जो भी कट ऑफ रखा जाए मिल सकता है। नोटिफिकेशन आ भी जाता है तो भी आपको रिलैक्सेशन मिलेगी, आप घबराइए नहीं, जैसा हमको कुछ पता चला है। अब ये मेरा अपना व्यक्तिगत जो राय था मैंने आपके सामने रख दिया है, तो फ्रेंड ज़्यादा परेशान ना हो। बहुत बहुत धन्यवाद, फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में।